देखिए आलोक, सबसे पहले तो समझना पड़ेगा कि <clears throat> Satyapal Malik ने ये आरोप लगाया क्यों है और Satyapal Malik लगातार बोल क्यों रहे हैं। दूसरी बात यह कि Satyapal Malik बोलने के बावजूद भी अपने पद पर बने कैसे हैं। ये दोनों चीजें बड़ी महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण बात यह है कि जो बात उन्होंने जम्मू कश्मीर के संदर्भ में कही, 300 करोड़ का मामला, 150 करोड़ उसमें मुकेश अंबानी और रिलायंस के संदर्भ में बात की और 150 करोड़ का मामला उन्होंने कहा कि आरएसएस के एक पदाधिकारी थे जिन्होंने जिन, जिन, जिनका नाम उन्होंने नहीं लिया। अब सवाल सवाल यह पैदा होता है कि उसके बाद राम माधव क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि राम माधव आज की तारीख में आरएसएस के पदाधिकारी भी हैं। राम माधव एक जमाने में जम्मू कश्मीर के का भारतीय जनता पार्टी के बड़े प्रबल और बहुत ताकतवर जनरल सेक्रेटरी भी थे। राम माधव जो है जम्मू कश्मीर के इंचार्ज भी थे भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। और उसके बाद आपने ये देखा कि कहानियां जो अखबारों के अंदर छपी वो ये थी कि राम माधव अपने आप को पार्टी के अध्यक्ष के तौर पर देख रहे थे। उनको इस बात की उम्मीद थी कि वो राज्यसभा के सदस्य बन जाएंगे, लेकिन बीच-बीच में यह भी खबरें आती थी कि दरअसल उनकी अमित शाह से पटती नहीं है और इसलिए उनको थोड़ा सा साइडलाइन किया जा रहा है। लेकिन आपने अचानक ये देखा कि एक दिन ये खबर आ गई कि राम माधव को ना तो राज्यसभा मिला, ना ही पार्टी के अंदर कोई बहुत महत्वपूर्ण पद मिला और वो वापस आरएसएस के अंदर चले गए। और कभी इस बात का खुलासा नहीं हुआ कि जिन राम माधव को नॉर्थ ईस्ट और कश्मीर के अंदर इतना पावरफुल और एनर्जेटिक जनरल सेक्रेटरी माना जा रहा था, उनकी अचानक विदाई क्यों हो गई। अगर आप इस घटनाक्रम को Satyapal Malik के उस बयान से जोड़कर देखें और उसके बाद किसी और जम्मू कश्मीर के किसी और आरएसएस के पदाधिकारी ने कोई बयान नहीं दिया, सिर्फ राम माधव ने बयान दिया। यानी राम माधव का यह कहना है कि जितनी डील हुई है Satyapal Malik के जमाने में, उस डील की जांच होनी चाहिए। अब अगर ये बयान अगर राम माधव दे रहे हैं तो जरूर इसमें कहीं ना कहीं राम माधव का नाम इसमें इन्वॉल्व है। ये जो 150 करोड़ की डील थी, चाहे राम माधव सीधे इन्वॉल्व हो चाहे सीधे इन्वॉल्व ना हो, लेकिन उनके बोलने मात्र से इस बात की पुष्टि हो जाती है कि उसका उनका इस पूरे मामले में इन्वॉल्वमेंट है, जुड़ाव है। अब अगर जुड़ाव है तो राज्य का एक पूर्व गवर्नर इतनी बड़ी बात कर रहा है तो क्यों उस 300 करोड़ मामले की जांच क्यों नहीं हो रही? जो बात अभी अशोक ने कही, अशोक ने बड़ी महत्वपूर्ण बात की है। महत्वपूर्ण बात यह है कि कहीं विपक्ष के किसी नेता के घर पे कुछ भी हो जाए तो पता चला फौरन ईडी आ जाती है, फिर वहां पे इनकम टैक्स पहुंच जाता है, फिर वहां पे आजकल तो नारकोटिक्स ब्यूरो पहुंच जाता है, फिर साथ ही साथ एनआईए पहुंच जाती है और न जाने कौन कौन सी संस्थाएं पकड़ आप पहुंच जाती हैं। और मौका मिल, मिला अगर कुछ मिल गया तो फिर रोज अखबारों के अंदर खबरें प्लांट होती हैं। न केवल खबरें प्लांट होती बल्कि अपने हिसाब से नैरेटिव को गढ़ा जाता है और फिर ऐसा माहौल बना दिया जाता है जैसे विपक्ष के सारे नेता तो निहायत करप्ट है। ये सवाल जो है कि आज की तारीख में 300 करोड़ का, का जो का जो डील है, घोटाला है, व्हाटएवर, इसके बारे में भारतीय जनता पार्टी का एक भी नेता, केंद्र में मौजूद एक भी नेता बोलने को तैयार क्यों नहीं है?
हम्म।
इनकम टैक्स को, एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट को, सीबीआई को, पुलिस को, इसको, इसकी जांच पड़ताल कब करेंगे, किस दिन करेंगे, कहां करेंगे? तो ये दर्शाता है कि या तो satyapal malik झूठ बोल रहे हैं या फिर या फिर सरकार ये जानती है कि वो जो कह रहे हैं उसमें सच्चाई है, और अगर उसका जांच पड़ताल अगर कर दी गई तो उसमें कुछ बड़े खुलासे होंगे और उसमें आरएसएस और भारतीय जनता पार्टी कुछ बड़े नेता फंसेंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये ये एक चीज है जिस पर हम सब लोगों को नजर रखनी चाहिए। दूसरी बात, अब satyapal malik को जब पश्चिम वहां से कश्मीर से हटाया गया तो उनको Goa ले जाया गया।
जी।
Goa आज की तारीख में किसी भी गवर्नर के लिए मैं ये कह सकता हूं शब्द अच्छा नहीं है, लेकिन दरअसल एक टूरिस्ट स्पॉट है।
हम्म।
छोटा सा स्टेट है, पंद्रह लाख की आबादी है, चालीस विधान विधानसभाएं हैं और वहां आपको कोई बहुत ज्यादा पॉलिटिकल एक्टिविटी होती दिखाई नहीं पड़ती है, आप आराम से रह सकते हैं। लेकिन satyapal malik का वहां के मुख्यमंत्री के ऊपर इतना गंभीर आरोप लगाना यह दर्शाता है कि दरअसल कहीं ना कहीं satyapal malik के अंदर कोई खुंदक है और वो चाहते हैं कि उनको गवर्नर के पद से बर्खास्त कर दिया जाए। वो चाहते हैं दरअसल कि उनको गवर्नर के पद से बर्खास्त कर दिया जाए, और वो ये भी जानते हैं कि इस सरकार के ऊपर अगर कोई भी आरोप लगाइए तो धीरे धीरे आपको या तो साइडलाइन कर देंगे या फिर आपके साथ कुछ ऐसा कर देंगे जिसकी वजह से आप बिल्कुल अपने आप को असहाय महसूस करने लगेंगे। लेकिन दो ऐसे ऐसे उदाहरण हैं जहां नरेंद्र मोदी की सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की। एक सुब्रमण्यम स्वामी, सुब्रमण्यम स्वामी भारतीय जनता पार्टी में रहने के बावजूद भी लगातार सरकार की नीतियों पर, उनकी आर्थिक नीतियों पर, चाहे वो डिमोनेटाइजेशन का मसला हो, चाहे जीएसटी का मसला हो, चाहे आर्थिक नीति का मसला हो, चाहे वैक्सीनेशन का मसला हो, चाहे कोरोना का मसला, हर चीज पर इस सरकार को, और यहां तक कि विदेश नीति के मसले पर भी लगातार सरकार को कटघरे में खड़ा कर रखा है। लेकिन इतनी सी कार्रवाई हुई है कि उनको पार्टी के नेशनल एग्जीक्यूटिव से किनारे कर दिया गया, बस। तो हम इसको इस नजरिए से भी देख सकते हैं कि दरअसल ये नरेंद्र मोदी सरकार के काम करने का एक दूसरा तरीका है, जहां जो विपक्ष के लोग हैं उनके ऊपर तो आप हैमर चला दो, लेकिन जो अपने लोग हैं, जो अपनी पार्टी में लोग हैं, अगर वो कुछ इस तरीके से बात करें तो धीरे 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 आप उनको साइडलाइन कर दीजिए। बिहार से jammu kashmir प्राइम पोस्टिंग, वहां से Goa, Goa के बाद मेघालय, मेघालय के बाद के अंडमान निकोबार में उनको भेज दिया जाए। मुझे इस बात का इस बात का वो है। तो लेकिन जो बात satyapal malik ने कही है, अगर सरकार ईमानदार है, अगर उसको इस बात पर यकीन है कि न खाऊंगा ना खाने दूंगा, तो इस पूरे मामले की जांच पड़ताल न केवल jammu kashmir होनी चाहिए बल्कि Goa में भी होनी चाहिए।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।